नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे सीमेंट सेक्टर में से शेयर orient cement. ये एक प्राइवेट सेक्टर कंपनी और इनका शेयर एन एस ई बी एस ई दोनों पे आपको मिल जाएगा। orient cement का बिजनेस मॉडल क्या है, क्या टारगेट रहेगा शेयर का, वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आपके पोर्टफोलियो में है ये शेयर या फिर नई खरीदारी करने का सोच रहे हो आप, तो ये वीडियो पूरा देखें एंड तक बिना स्किप किए, जिससे एक सही इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच पाए और आप एक सही डिसीजन ले पाओगे कि ये शेयर में हम बने रहे या फिर स्ट्रिक्टली निकल जाए। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, फर्स्ट टाइम विजिट किया है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जहां हम सिर्फ क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं। तो गाइस सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आपको क्वालिटी स्टॉक्स मिलते रहे ऑन रेगुलर बेसिस पे। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। कंपनी एस्टेब्लिश हुई थी नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है? कंपनी लीडिंग सीमेंट मैन्युफैक्चरर है हमारे भारत की, और जहां ये एक ऐसा सेक्टर है जहां आपको ग्रोथ दिख सकता है आने वाले टाइम में, तो ये शेयर अपने रडार पर जरूर रखें। तो अब आता है कंपनी के डेटा पे। ये कंपनी लिस्ट हुई थी जुलाई दो हज़ार तेरह में। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं orient cement ने अब तक कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एक साल का रिटर्न देखते हैं, शेयर ने करीबन छियासठ परसेंट का रिटर्न दिया है और पांच साल में शेयर ने दो सौ पाँच परसेंट का रिटर्न दिया है। और जब हम ऑल टाइम रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन चार सौ छह परसेंट का रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। मीन्स अगर जब कंपनी लिस्ट हुई थी तब किसी ने दस हज़ार भी इसमें इन्वेस्ट किया होता तो आज उस दस हज़ार की वैल्यू होती पचास हज़ार छह सौ के आसपास, फिफ्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास। मीन्स शेयर ने पांच साल में तो अच्छा रिटर्न दिया है, बट ओवरऑल शेयर ने ठीक ठाक रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। अब बात है सेकंड पार्ट पे, कंपनी के फंडामेंटल्स कितने स्ट्रॉन्ग हैं, एक्सपर्ट्स क्या रेटिंग दे रहे हैं वो हम देख लेते हैं। छप्पन परसेंट एक्सपर्ट्स बाय की रेटिंग दे रहे हैं, ग्यारह परसेंट होल्ड की रेटिंग दे रहे हैं एंड तैंतीस परसेंट सेल की रेटिंग दे रहे हैं। मार्केट कैप करीबन छह हज़ार करोड़ के आसपास है, P ratio thirty three point eight six है, industry P forty seven point zero five है। Means as per industry P share काफी सस्ते प्राइस पर ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू पिचासी है, which means के बुक वैल्यू से three point four times trade कर रहा है ये शेयर। एंड इसके सामने वन की फेस वैल्यू पे ये शेयर, मीन्स ये शेयर कहीं ना कहीं वैल्यूएशन वाइज कंफर्ट दे रहा है, नो डाउट। और जहां कंपनी क्वार्टर ऑन क्वार्टर पचास करोड़ का प्रॉफिट बना रही है ऑन एन एवरेज। और जहां foreign institution and other domestic institution ने अपना स्टेक कम किया है, बट म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक बढ़ाया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। और अब हम चार्ट देख लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल वाइज देख लेते हैं जिससे और चीजें क्लियर हो सके। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है दो सौ नब्बे के आसपास, बावन वीक हाई इसका तीन सौ सत्तर एंड बावन वीक लो इसका एक सौ साठ के आसपास। अगर इस लेवल से दो सौ नब्बे से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको दो सौ साठ, दो सौ चालीस और दो सौ बीस के लेवल्स दिखा सकता है। बट दो सौ चालीस के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल लगता है, बट ये स्टॉक मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। ये नोट करना, हमारे लेवल्स कभी भी लेवल्स में मिलता है तो ये शेयर के बारे में जरूर सोच सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। अगर कोई एंट्री लेने का सोच रहा है तो दो सौ चालीस, दो सौ पचास के लेवल एक सही अपॉर्चुनिटी देगा आपको बाय करने के लिए, एवरेज करने के लिए। और जब हम टारगेट की बात करते हैं तो हमारे पहले दो शॉर्ट टारगेट रहेंगे तीन सौ और तीन सौ दस। और जैसे ही तीन सौ चालीस के लेवल को सस्टेन करेगा तो ये शेयर आपको तीन सौ साठ, तीन सौ अस्सी के लेवल्स दिखा सकता है। मींस इस लेवल से तीस से बत्तीस परसेंट के आसपास का अपसाइड दिखता है आने वाले टाइम में। मेरे थोड़े इससे भी ऊपर के टारगेट्स है, बट फिलहाल के लिए आप तीन सौ अस्सी का टारगेट लेके चल सकते हो। तो जैसे टारगेट अचीव होता है हम इसे फिर से रिव्यू करेंगे आगे के टारगेट्स के लिए। आप नोट करना, हमारे टारगेट आपको बारह से पंद्रह महीने में अचीव होते जरूर नजर आएंगे। उससे पहले भी टारगेट अचीव हो सकता है, बट सेफर साइड के लिए आप बारह से पंद्रह महीने का टाइम फ्रेम लेके चल सकते हो। एट लास्ट कंक्लूजन क्या है, क्या करना चाहिए हमें ये शेयर में? बिल्कुल बने रह सकते हो शेयर में एंड नई खरीदारी करने का भी सोच सकते हो जो हमने लेवल्स बताए उसके हिसाब से। कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो जरूर सोच सकते हो शेयर के बारे में तीन सौ अस्सी के टारगेट के लिए। एंड हर गिरावट पर आप एस I P कर सकते हो, एक्यूमुलेट कर सकते हो। तो ये शेयर आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करें। अगर आपके पोर्टफोलियो में ऊपर के भाव पे आपने बाई किया हुआ है तो बिल्कुल बने रहे। एंड मार्केट को वक्त देना गाइस, पेशेंस रखना, तभी आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है, because market में उतार चढ़ाव रहते ही है। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करें जहां आपका पैसा, आपका कैपिटल सेफ रहे, एक नॉमिनल रिटर्न मिले आपको। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, अगर आपको इन्वेस्ट करना है और आपको सेफ साइड खेलना है तो आप निफ्टी बीस, I T बीस के बारे में सोच सकते हो। इवन हर गिरावट पर आप एस I P भी कर सकते हो इन दोनों में। एंड हाँ दोस्तों, आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज अपने एडवाइसर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज्यादा आप खुद रिसर्च करें। I hope आपको ये वीडियो एंड हमारी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद।